आज हम बनाएंगे एक बहुत ही टेस्टी cheesecake जो कि है butterscotch caramel crunchy cheesecake और इसे हम बिना एग्स, बिना ओवन, बिना कोई जेलेटिन यूज़ किए होममेड Cream Cheese के साथ बनाएंगे। तो अगर आपको भी butterscotch icecream या butterscotch cake बहुत पसंद है तो इस cheesecake को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम अपना Butterscotch Crunch बनाएंगे। तो उसके लिए एक पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ दो टेबलस्पून बादाम। आप चाहें तो इसकी जगह काजू भी ले सकते हैं। तो बस अब हम इसे लो फ्लेम के ऊपर ना थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। तो थोड़ी देर में हमारे ये बादाम हल्के से रोस्ट हो गए हैं। तो बस अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। चाहे तो ग्राइंडर में डाल के इसे कोर्सली ग्राइंड कर लीजिए या फिर इस तरह से मोटर पेसल में डाल के आप इसे हल्का हल्का कोर्सली क्रश कर सकते हैं। तो बस इसी के साथ हमारे ये बादाम बिल्कुल तैयार हैं। और एक साइड पे हम अपनी चीनी को कैरेमलाइज़ करेंगे। तो एक सॉस पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप चीनी, नॉर्मल रेगुलर वाइट शुगर लिए मैंने यहाँ। और इसे अब हम लो फ्लेम के ऊपर रखेंगे तब तक जब तक कि ये अच्छे से कैरामलाइज ना हो जाए। ध्यान रखिए कि पहले इसे बिल्कुल भी नहीं चलाना है। जब चीनी हल्की हल्की सी मेल्ट होनी शुरू हो जाएगी तब आप पैन को इस तरह से घुमाना शुरू करिए, बट इसे चलाइएगा नहीं बिल्कुल भी। तो बस थोड़ी देर के बाद जब नीचे की चीनी का कलर हल्का चेंज होना शुरू हो जाएगा तब हम इसे चलाना शुरू करेंगे। तो इस तरह से हम इसे किसी भी स्पैचुला या विस्क से मिक्स कर लेंगे इसे। तो बस अब हम इसके बाद इसे लगातार चलाते रहेंगे और चीनी की अच्छे से मेल्ट और कैरामलाइज होने तक पका लेंगे। तो थोड़ी देर में चीनी बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो गई है, कैरामलाइज हो गई है ये। और साथ के साथ अब हम इसमें डाल देंगे दो छोटे चम्मच Butter और इसे फटाफट से मिक्स कर लेंगे। और मैंने यहाँ ये सॉल्टेड Butter यूज़ किया है, आप अनसॉल्टेड भी ले सकते हैं, बट उसके साथ एक पिंच नमक ज़रूर ऐड कर दीजिएगा। तो जैसे ही ये Butter मेल्ट हो जाएगा साथ के साथ हम इसमें डाल देंगे ये क्रश किए हुए बादाम और इसे भी फटाफट से मिक्स कर लेंगे। और जैसे ही ये बादाम मिक्स होंगे साथ के साथ गैस को बंद करेंगे और इस मिक्सचर को डाल देंगे ग्रीस की हुई प्लेट में। तो इस प्लेट को मैंने पहले से ही देसी घी से ग्रीस करके रखा हुआ है, तो इसमें ये सारा मिक्सचर डाल देंगे। और ध्यान रखिए कि इन सारे स्टेप्स को हमें फटाफट से कर लेना है, नहीं तो ये जो मिक्सचर है ना ये बहुत जल्दी सेट हो जाता है। तो इसीलिए आप अपनी प्लेट को भी पहले से ही ग्रीस करके तैयार रखिएगा। तो बस इस तरह से इसे हल्का सा फैला देंगे और इस प्लेट को अब हम एक साइड पे रख देंगे ताकि ये जो मिक्सचर है ये अच्छे से ठंडा हो जाए और ये सेट हो जाएगा। फिर हम इसे क्रश करेंगे और तब तक हम अपनी Caramel Sauce बना लेंगे। तो उसके लिए एक सॉस पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप चीनी और इस चीनी को भी अब हमें उसी तरह से मेल्ट और कैरामलाइज होने तक पकाना है लो फ्लेम के ऊपर। तो बस जैसे ही चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी साथ के साथ हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप Butter. और मैंने यहाँ ये सॉल्टेड Butter लिया है, अगर आप अनसॉल्टेड डाल रहे हैं तो उसमें एक पिंच नमक ज़रूर ऐड करिएगा। फटाफट से Butter को मिक्स करेंगे। जैसे ही ये Butter मिक्स हो जाएगा साथ के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा कप Cream. मैंने यहाँ अमूल फ्रेश Cream यूज़ की है और इसे भी अब हम फटाफट से मिक्स करेंगे तब तक जब तक कि Cream बिल्कुल इवनली मिक्स ना हो जाए सारे मिक्सचर में। तो बस Cream जैसे ही मिक्स हो जाएगी हम गैस को बंद कर देंगे और इसी के साथ हमारी ये बहुत ही टेस्टी Caramel Sauce बिल्कुल तैयार है। अभी आपको ये थोड़ी सी पतली लग रही होगी बट ये ठंडी होने के बाद थोड़ी थिक भी हो जाएगी। तो बस अब हम इसे एक बोल में निकाल के एक साइड पे रख देंगे।
और इसके बाद ये जो क्रंच हमने बना कर रखा था, अब ये भी अच्छे से सेट हो गया है। इसे अब हम इस प्लेट से अलग कर लेंगे इस तरह से किसी भी फ्लैट स्पैचुला या नाइफ से। और इसके बाद अब हम इसे किसी जिपलॉक बैग में या नॉर्मल पन्नी में भर लेंगे और इसे अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो इस तरह से रोलिंग पिन से या किसी भी फ्लैट सरफेस से आप इसे क्रश कर लीजिए। तो बस इसी के साथ हमारा ये Butterscotch Crunch भी बिल्कुल तैयार है। इसे मैं एक बोल में निकाल लूँगी। तो बस अब हमारी सारी तैयारी हो गई है। अब हम अपना बटरस्कॉच cheesecake बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ लिए हैं 130 ग्राम Digestive Biscuits. आप कोई भी प्लेन बिस्किट भी ले सकते हैं। तो इन बिस्किट्स को ना थोड़ा तोड़कर एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे हम और इसे ग्राइंड करके इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। तो बस इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया मैंने यहाँ और इसे अब हम निकाल लेंगे एक बोल में। और इन बिस्किट्स में अब मैं डाल रही हूँ पाँच से छः बड़े चम्मच मेल्टेड Butter. मैंने यहाँ सॉल्टेड Butter यूज़ किया है, आप अनसॉल्टेड Butter या घर का मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इस Butter को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। Butter अच्छे से मिक्स करने के बाद जो बिस्किट्स हैं ना, ये इस तरह से बंधने शुरू हो जाएंगे। तो इतनी क्वांटिटी यूज़ करनी है हमें अपने Butter की। तो चलिए अब हम अपनी बिस्किट की लेयर को सेट करेंगे। तो इसे सेट करने के लिए मैंने यहाँ ये छः इंच का लूज़ बॉटम मोल्ड लिया है, यानी कि इसकी जो नीचे की प्लेट है ना, ये अलग हो जाती है ताकि एंड में हमें cheesecake को डीमोल्ड करना ईजी हो। तो बस अब हम अपने इस मोल्ड में डाल देंगे अपने ये बिस्किट्स और इसे सारे बेस में अच्छे से फैला लेंगे और इसे ऊपर से स्मूथ कर लेंगे। तो बस इस तरह से इसे हल्का सा स्मूथ करने के बाद अब हम कोई भी फ्लैट सरफेस लेंगे, जैसे कि ग्लास या कटोरी की बैक साइड ले लीजिए और इसे इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो बस इस तरह से इसे अच्छे से सेट करने के बाद अब हम अपने इस मोल्ड को पंद्रह बीस मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि जो बिस्किट की लेयर है ये अच्छे से सेट हो जाए और तब तक हम अपनी बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो उसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ एक कप Cream Cheese. ये मेरा होममेड Cream Cheese है। इसकी रेसिपी मैंने पहले ओरियो cheesecake में शेयर की थी, उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, आप वहाँ उसे चेक कर सकते हैं। तो इस Cream Cheese को ना हम पहले थोड़ा सा विप कर लेंगे तकरीबन टेन ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए। तो बस इसे थोड़ा विप करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी, यानी कि Powdered Sugar. नॉर्मल चीनी को ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करके यूज़ किया है और इसे भी एक बार विप करेंगे तकरीबन बीस तीस सेकेंड के लिए। तो बस इन दोनों चीज़ों को थोड़ा सा विप कर लिया मैंने और अब हम इसमें डालेंगे अपनी ये Caramel Sauce. तो ये सॉस थोड़ी ठंडी हो गई थी, तो ठंडी होने के बाद हम इसे डालेंगे और आप देख रहे हैं कि ये थिक भी हो गई है पहले से। और मैं इसे एक तिहाई कप ये Caramel Sauce ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो बस इसे अच्छे से डाल के अब हम इसे विप करेंगे तब तक जब तक कि ये सारा मिक्सचर जो है ना ये क्रीमी ना हो जाए। तो बीच बीच में हम इसे एक दो बार स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें इवनली मिक्स हों। तो बस इसे थोड़ा विप करने के बाद अब हमारा ये Cream Cheese एकदम स्मूथ और क्रीमी हो गया है। तो बस ये Cream Cheese बिल्कुल तैयार है। अब हम अपनी Cream को विप करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ ली है आधा कप Cream और मैंने यहाँ ये non dairy heavy whipping cream use की है। तो इस Cream को अब हम विप करेंगे तब तक जब तक इसमें सॉफ्ट पीक्स ना बन जाएं। तो बस इस तरह से इसे विप कर लिया मैंने थोड़ी देर के लिए और अब इसमें सॉफ्ट पीक्स बननी शुरू हो गई हैं। और इसके बाद ये जो Cream Cheese वाला मिक्सचर हमने बना कर रखा था इसमें अब हम डाल देंगे अपनी ये Cream और इसे हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड कर लेंगे और इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से फोल्ड कर लेंगे।
तो बस इस तरह से मैंने ये सारी Cream इसमें डाल दी है और इसके बाद हम इसे एक बार फिर से विप कर लेंगे तकरीबन ट्वेंटी थर्टी सेकेंड्स के लिए। तो बस इसे थोड़ा विप करने के बाद अब हमारा ये Cream Cheese क्रीमी मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। और एंड में अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये Butterscotch Crunch. तो तकरीबन चार से पाँच बड़े चम्मच इस क्रंच के डाल दूँगी मैं इसमें। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। तो बस इसे डाल के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद ये जो हमने बिस्किट्स को सेट होने के लिए रखा था ये भी अच्छे से सेट हो गए हैं। अब हम इसके ऊपर डालेंगे अपना ये Cream Cheese वाला मिक्सचर। तो बस इस तरह से ये सारा मिक्सचर इसमें डाल देंगे और इसे पूरे मोल्ड में इवनली फैला लेंगे। ऊपर से थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे किसी स्पेचुला या नाइफ़ के साथ। और एंड में हम अपने मोल्ड को ना हल्का हल्का से इस तरह से शेक करेंगे ताकि ये ऊपर से इवन हो जाए। तो बस मोल्ड अब हमारा बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे ना पहले एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि जो Cream Cheese है ये थोड़ा सा सेट हो जाएगा और फिर उसके ऊपर हम एक एक्स्ट्रा लेयर कैरेमल की पोर करेंगे। तो बस एक घंटे तक फ्रिज में रख दिया था मैंने इसे, ये हल्का सा सेट हो गया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे कैरेमल और इस Caramel Sauce को ना मैंने टेन सेकेंड्स के लिए माइक्रोवेव कर लिया था। ये हल्की सी लिक्विड स्टेज में आ गई है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है इसे। तो बस इस तरह से इसे पोर करेंगे और इसकी एक पतली सी लेयर बना लेंगे। तो बस इस तरह से ये कैरेमल डालने के बाद अब हम अपने इस मोल्ड को एक बार फिर से फ्रिज में रख देंगे कम से कम छः से आठ घंटे के लिए, या फिर आप इसे सारी रात के लिए फ्रिज में रखिए ताकि ये जो cheesecake है ये अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने इसे सारी रात के लिए फ्रिज में रखा था और अब ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो इसके लिए ग्लास रखेंगे इस मोल्ड के नीचे और इसे केयरफुली निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा ये। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारा ये butterscotch caramel crunchy cheesecake. आप देख रहे हैं कितना यमी लग रहा है ये देखने में। नीचे बिस्किट्स की लेयर है और बीच में ये क्रीमी Cream Cheese मिक्सचर और ऊपर से कैरेमल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और एंड में ना इसकी गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा ये Butterscotch Crunch. ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो अपनी मनपसंद गार्निशिंग कर सकते हैं। बट ये जो क्रंच है ना ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है हमारे इस cheesecake में। तो बस इसी के साथ हमारा ये butterscotch caramel cheesecake बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे कट करेंगे और सर्व करेंगे। तो आपने देखा कि कितना आसान था इसे बनाना, और जितना इसे बनाना आसान है उससे कई ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा ज़रूर कि ये आपको कैसी लगी। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And with this cheesecake I wish you all a very very happy new year.